adipurush की रिलीज के बाद कई दर्शक इतने नाराज हैं कि शुक्रवार को ही मामला कोर्ट में पहुंच गया। फिल्म को बैन करने की मांग कर दी गई है। शुक्रवार 16 जून को हिंदू सेना ने दिल्ली उच्च न्यायालय का रुख किया और adipurush में राम, सीता, रावण और हनुमान जैसे पात्रों से जुड़े कथित आपत्तिजनक दृश्यों को हटाने या सुधारने के लिए निर्देश देने की मांग करते हुए जनहित याचिका दायर की। जनहित याचिका पीआईएल का दावा किया गया है कि फिल्म के पात्र महाकाव्य रामायण में वर्णित किरदारों से पूरी तरह से अलग हैं। हिंदू सेना के अध्यक्ष विष्णु गुप्ता ने इस जनहित याचिका फिल्म सेंसर बोर्ड द्वारा प्रमाण पत्र देने के फैसले को भी चुनौती दी है। इस जनहित याचिका में निर्देशक, निर्माता और फिल्म से जुड़े अन्य लोगों को भी पार्टी बनाते हुए उनके जवाब मांगने की अपील की गई है। गुप्ता ने कहा कि वह कल 17 जून याचिका में संशोधन करेंगे और फिल्म को सीबीएफसी द्वारा जारी प्रमाण पत्र को रद्द करते हुए adipurush पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की मांग करेंगे। याचिकाकर्ता ने कहा है कि, कि फिल्म धार्मिक चरित्रों को गलत और अनुचित तरीके से दिखाते हुए हिंदू समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाती है। उन्होंने कहा कि फिल्म में जिस तरह से राम, सीता, हनुमान और रावण को दिखाया गया है, वह महर्षि वाल्मीकि और संत तुलसीदास जैसे महाकवियों द्वारा रचे गए महाकाव्यों में दर्ज विवरणों से विपरीत है। याचिका में तर्क दिया गया है कि फिल्म में रावण और हनुमान जैसे पात्रों का चित्रण भारतीय सभ्यता संस्कृति से पूरी तरह से विपरीत है। खास तौर पर फिल्म में रावण के चरित्र सैफ अली खान ने यह रोल निभाया है का दाढ़ी वाला रूप हिंदू समुदाय की भावनाओं को आहत करने वाला है। रावण हिंदू ब्राह्मण था और उसे गलत तरीके से भयानक रूप में दिखाया गया है। यह हिंदू सभ्यता, धर्म, हिंदू किरदारों और मूर्तियों का घोर अपमान है। याचिका में यह भी दावा किया गया है कि देश में लोग adipurush में इस तरह से रामायण के किरदारों को दिखाए जाने पर नाराज हैं। याचिकाकर्ता ने कहा कि हमारे महाकाव्यों में रामायण में आने वाले सभी पात्रों के लुक, केश शैली, दाढ़ी, मूंछें और पहनावे इत्यादि को बहुत विस्तार से दर्ज किया गया है। ऐसे में फिल्म निर्माता और निर्देशक द्वारा अभिनेताओं को अपने मन से नया रंग रूप देना भक्तों, उपासकों और हिंदू धर्म को मानने वालों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाला काम है। फिल्म में राम, सीता और रावण की प्रमुख भूमिकाओं को प्रभास, कृति सैनन और सैफ अली खान निभाया है।